हेलो गाइस, आप सभी लोगों का एक बार फिर से स्वागत है हमारे नई वीडियो में। आज इस वीडियो में बात करेंगे ECS T10 Croatia की जो T10 series चल रही है, इसके सोलहवें मैच और आज के दिन के पहले मैच के बारे में। यह मैच खेला जाएगा Sir Oliver Split versus Zagreb Sokol के बीच मैच खेला जाएगा। मैच की टाइमिंग है 12 बजे स्टार्ट होगा आज ही के दिन 12 सितंबर 2024 आज ही की डेट है। वेदर की बात करें तो वेदर क्लियर है, बारिश के कोई भी चांस नहीं है। वेन्यू देखे तो माला दोस्त क्रिकेट ग्राउंड जैगरब में मैच है, तो आज का इसी वेन्यू पर है। पिच रिपोर्ट की बात करें तो एक आर्टिफिशियल पिच है जिसके बिहेवियर में कुछ भी चेंज नहीं होता है, सेम रहती है बैटर और बॉलर के लिए। और एवरेज स्कोर की बात करें तो एवरेज स्कोर 110 से 120 का बन रहा है। वेन्यू रिकॉर्ड की बात करें तो इस वेन्यू पर 15 मैच कंप्लीट हो चुके हैं, जिसमें से 8 मैच जीती है बैटिंग फर्स्ट करने वाली टीम, 4 मैच जीती है बैटिंग सेकंड करने वाली टीम और 3 मैच इधर नो रिजल्ट रहे, यानी 3 मैच में बारिश आई थी। यानी वेन्यू रिकॉर्ड के हिसाब से बैटिंग फर्स्ट वाली को इस वेन्यू पर अच्छी खासी एडवांटेज है। ठीक है, पहले बात करते हैं सर ऑलिवर स्प्लाइट की। तो आप वीडियो को पूरा देखना और इस मैच पे आपको खाली ग्रैंड लीग खेलना है। उसकी वजह यह है कि जो पहली टीम है सर ऑलिवर स्प्लाइट की, वो बैटिंग ऑर्डर में बहुत ज़्यादा फेरबदल कर रही है। ठीक है, कभी ओपनिंग कोई आ रहा है, कभी चेंज कर रही है, फिर बैटिंग ऑर्डर पूरा चेंज कर रही है, बॉलिंग में भी चेंज हो रहा है। इस वजह से यह मैच आपके लिए हेड टू हेड के लिए बहुत ज़्यादा रिस्की है। ठीक है, आपको खेलना है तो खाली ग्रैंड लीग में इन्वेस्टमेंट करना है और ग्रैंड लीग ही, लीग ही खेलना है। और वीडियो को पूरा देखना बिना स्किप करें, ताकि दोनों टीमों के बारे में मैं आपको डिटेल में जानकारी दे दूंगा, किस प्लेयर को लेना है, किसको ड्रॉप करना है, किसको कैप्टन बनाना है, किसको वाइस कैप्टन बनाना है, उन सभी के बारे में मैं डिटेल में आपसे बात करूंगा। ठीक है, साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना ताकि आपको इस टूर्नामेंट से रिलेटेड सारे वीडियो मिल जाएंगे। दिन के 5 मैच होते हैं तो हम पांचों के वीडियो बनाते हैं ताकि किसी भी मैच में आपको टीम बनाने में दिक्कत ना आए। और इस मैच से रिलेटेड सारी जानकारी टेलीग्राम पर मिलेगी, जैसे batting order, playing 11, toss update, कोई नया प्लेयर खेलेगा तो उसके स्टेट्स, साथ ही जो हमारी फाइनल टीम होती है वो। पहले बात करते हैं पहली टीम सर ऑलिवर स्प्लाइट की, जिसके इस टूर्नामेंट में 4 मैच हुए हैं, 3 मैच इनकी टीम जीती है, 1 मैच इनकी टीम हारी है। ठीक है, अच्छी टीम है लेकिन बैटिंग ऑर्डर में बहुत ज़्यादा फेरबदल कर रही है। लास्ट मैच जो खेला गया उसमें ओपनिंग में आए थे नेथन बैरिक्स और मानव नायक। पहले बात करते हैं नेथन बैरिक्स की, बैरिक्स की, जिसने इस टूर्नामेंट के 4 मैच में जो आरएफ लिखा है, आरएफ का मतलब रिसेंट फॉर्म है जो सभी प्लेयरों का इसी टूर्नामेंट का है। ठीक है, आ, इस टूर्नामेंट के 4 मैच में 40 रन बनाए, 6 ओवर की गेंदबाजी करवाते हुए 1 विकेट लिया है। बैटिंग के साथ साथ आपको स्टार्टिंग ओवर्स में गेंदबाजी दे रहा है और ट्राई कर सकते हो ओपनिंग में बैटिंग, साथ ही स्टार्टिंग ओवर्स में गेंदबाजी। लास्ट मैच में ओपनिंग आया था इसके साथ में मानव नायक, जिसने इस टूर्नामेंट के 4 मैच में 99 रन बनाए, 7 ओवर की गेंदबाजी करवाते हुए 4 विकेट लिया, यानी बैटिंग से भी बढ़िया कंट्रीब्यूट कर रहा है, साथ ही मिडल ओवर्स में आपको कंफर्म 2 ओवर की गेंदबाजी दे रहा है। इस वजह से यह प्लेयर आपके लिए इसमें सीवीसी का चॉइस है, कैप्टन वाइस कैप्टनसी का चॉइस है, क्योंकि बॉलिंग भी कंफर्म करा रहा है और बैटिंग भी कंफर्म कर रहा है। ठीक है, और ओवरऑल रिकॉर्ड की बात करें तो 48 मैच में दो रन है, 20 की एवरेज से चौरासी ओवर की गेंदबाजी, इकतालीस विकेट लिए, यानी विकेट टेकर गेंदबाजी बिल्कुल पिक करना है। नंबर तीन पर खेलता है एमडी अल मामून, जिसने तीन मैच में मात्र ग्यारह रन बनाए, कुछ खास बैटिंग नहीं करी है। नंबर चार पर है कासिर श्याम, जो इस टूर्नामेंट के तीन मैच में पिचहत्तर रन बना चुका है, छह ओवर की गेंदबाजी करवाते हुए तीन विकेट लिए। यह भी आपके लिए बैटिंग फर्स्ट में कैप्टनसी का बहुत बेहतरीन चॉइस है। क्यों? क्योंकि बैटिंग फर्स्ट में टीम इसको पूरा मौका देगी। बैटिंग सेकंड में अगर सामने वाली टीम स्कोर कम बनाती है तो एक्सपेरिमेंट के तौर पर यह टीम किसी से भी बैटिंग करवा लेती है, ठीक है। लेकिन बैटिंग फर्स्ट में मैन मैन प्लेयर बैटिंग करेंगे टॉप में, इसलिए इसको बैटिंग फर्स्ट में कैप्टनसी दे देना आप। इस टूर्नामेंट के तीन मैच में पिचहत्तर रन बनाए, छह ओवर की गेंदबाजी करवाते हुए तीन विकेट लिए। ओवरऑल रिकॉर्ड की बात करें तो 25 मैच में तीन सौ उन्नबे रन है, अठारह की एवरेज से चौंतीस ओवर की गेंदबाजी, सत्रह विकेट लिए। इसके बाद है सेम हॉकटन, जिसने चार मैच में तिरसठ रन बनाए, तीन ओवर की गेंदबाजी करवाते हुए जीरो विकेट लिए। यह भी आपको बैटिंग भी दे रहा है, साथ ही गेंदबाजी भी दे रहा है, लेकिन लास्ट के दोनों मैचों में इसको गेंदबाजी भी नहीं मिली और बॉलिंग भी नहीं, बैटिंग भी नहीं मिली, ठीक है। और पहले दो मैचों में ओपनिंग आया था, लास्ट मैच में ओपनिंग का नंबर पाँच पर भी नहीं आया, ठीक है। तो यह एक्सपेरिमेंट इस टीम में चल रहा है खूब ज़्यादा। ओवरऑल रिकॉर्ड 60 मैच में आठ सौ बानवे रन है, उनतीस की एवरेज से 28 ओवर की गेंदबाजी, 15 विकेट। इसके बाद है मोहम्मद बुरहान, जो पहले मैच में ओपनिंग आया था उसमें इसने 70 रन बनाए थे, उसके बाद इसको बैटिंग का मौका बिल्कुल भी नहीं मिला है, ठीक है। टोटल देख ही सकते हो, चार मैच में 70 रन, छह ओवर की गेंदबाजी, पांच विकेट। बॉलिंग करवा रहा है डेथ ओवर्स में, लेकिन वो भी कंफर्म दो ओवर की नहीं करवा रहा, किसी में एक तो किसी में दो, ठीक है। और बैटिंग खूब लेट है, ट्राई करना है अपने को, कैप्टन वाइस कैप्टनसी का रिस्क इस पर नहीं लेना। ओवरऑल रिकॉर्ड बावन मैच में तीन सौ अंठानवे रन है, पंद्रह की एवरेज से चौपन ओवर की गेंदबाजी, चौंतीस विकेट लिए। इसके बाद है सिराज दिलबर, जिसने पॉइंट तो अच्छे खासे दिला रखे हैं, लेकिन सारे के सारे पॉइंट इसने आपको विकेट कीपिंग के दिलाए, ठीक है। तो विकेट कीपिंग अच्छी करता है, विकेट कीपिंग के पॉइंट अच्छे दिला सकता है, क्योंकि यह टीम मजबूत है, तो विकेट कीपिंग के चांस इसी टीम के पास ज़्यादा रहेंगे, तो इसको आप सेलेक्ट कर सकते हो। इक्कीस टी टेन के मैच में ओवरऑल इसने दो सौ छियासी रन बनाए, अट्ठारह की एवरेज से, और इस टूर्नामेंट के तीन मैच में मात्र पाँच रन है। इसके बाद है एंथनी राजमालिक, जिसने चार मैच में तीन रन बनाए, दो ओवर की गेंदबाजी करवाते हुए एक विकेट लिया। इस टूर्नामेंट में ओवरऑल रिकॉर्ड टी ट्वेंटी का दो मैच में छह रन, दो ओवर की गेंदबाजी, जीरो विकेट। इसके बाद है रंजीत कुमार मुर्गा मुर्गागन, जिसने इस टूर्नामेंट में चार मैच खेले, जिसमें इसने मात्र एक ही ओवर की गेंदबाजी कराई, जिसमें तीन विकेट लिए थे, जो पहला मैच था, ठीक है। उसके बाद बॉलिंग नहीं मिली। इसके बाद है अब्दुल बासित, पांच मैच में दो ओवर एक विकेट, लास्ट मैच में गेंदबाजी करवाई, ट्राई कर सकते हो। ओवरऑल रिकॉर्ड पांच मैच में चार ओवर तीन विकेट है। इसके बाद है साइक संधू, जो आपको कंपलसरी स्टार्टिंग ओवर्स में गेंदबाजी दे रहा है। इस टूर्नामेंट के चार मैच में चार रन छह ओवर की गेंदबाजी, एक विकेट, स्टार्टिंग ओवर्स में आपको कंफर्म गेंदबाजी दे रहा है, ट्राई कर सकते हो। यहाँ से जो इंपॉर्टेंट है वो है साइक सिंधु, अब्दुल बसीर भी बॉलिंग फर्स्ट में अच्छा है। इसके अलावा आपको ट्राई करना है सिराज दिलबर, मोहम्मद बुर्रान, सेम हॉक्टन, कासिर श्याम और मानव नायक और नेथन बैरिक्स, ये सभी प्लेयर आपको इस टीम से ट्राई करना है। बात करते हैं अपन बेंच की, तो बेंच पर से कोई सा भी प्लेयर खेलता है तो उसके स्टैट्स आप वीडियो को पोस्ट करके लगभग देख सकते हो, सभी के स्टैट्स हमारे पास अवेलेबल है या फिर आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएंगे, ठीक है। बात करते हैं दूसरी टीम जैगरेब साकोल की, जो थोड़ी वीक टीम है और इस टूर्नामेंट में पाँच में से एक मैच जीती है, दो मैच इनकी टीम हारी है और दो मैच इनके नौ रिजल्ट रहे हैं, ठीक है। लास्ट मैच जो खेला गया उसके हिसाब से हमने बैटिंग ऑर्डर प्लेइंग इलेवन सेट कर रखा है। तो ओपनिंग कर रहा है रसीद हासिमी, जिसने इस टूर्नामेंट के तीन मैच में छियालीस रन बनाए। अच्छी बैटिंग कर रहा है, ट्राई कर सकते हो, लेकिन सामने वाली टीम अच्छी है तो ज़्यादा उम्मीद कम है इससे, ठीक है, परफॉर्मेंस करने की। लेकिन बैटिंग के साथ साथ आपको विकेट कीपिंग के भी अच्छे पॉइंट दिला रहा है, इस वजह से इसको ट्राई कर लेना। ओवरऑल रिकॉर्ड पच्चीस मैच में दो सत्तर रन बारह की एवरेज से। लास्ट मैच में ओपनिंग आया था इसके साथ हैदर उसामा, जो आपको बैटिंग के साथ साथ मिडल ओवर्स में दो ओवर की बढ़िया गेंदबाजी दे रहा है। इस टूर्नामेंट के तीन मैच में तीस रन बनाए, छह ओवर की गेंदबाजी करवाते हुए पांच विकेट लिए। मिडल ओवर्स में गेंदबाजी, साथ ही नंबर चार या तीन पर या ओपनिंग में आपको बैटिंग देगा। ओवरऑल रिकॉर्ड दस मैच में उनचालीस रन, सात ओवर की गेंदबाजी, दो विकेट। उसके बाद है अमन काउबॉय, जिसने तीन मैच में जीरो रन बनाए, पांच ओवर की गेंदबाजी करवाते हुए दो विकेट लिए। यह आपको स्टार्टिंग ओवर्स में कंफर्म गेंदबाजी दे रहा है, ठीक है, ट्राई कर सकते हो। ओवरऑल रिकॉर्ड देखें सोलह मैच में सत्तासी रन, छब्बीस ओवर की गेंदबाजी, ग्यारह विकेट। इसके बाद है अमन महेश्वरी, जिसने तीन मैच में ग्यारह रन बनाए, चार ओवर की गेंदबाजी करवाते हुए एक विकेट लिया है, ठीक है, ट्राई कर सकते हो क्योंकि बैटिंग और बॉलिंग दोनों कर सकता है, लेकिन मौका थोड़ा कम मिल रहा है इस टूर्नामेंट में इसको। ओवरऑल रिकॉर्ड सत्तावन मैच में पाँच सौ तीस रन, बारह की एवरेज से बहत्तर ओवर की गेंदबाजी, अट्ठाईस विकेट। इसके बाद है साकिब हसन, जिसने इस टूर्नामेंट के तीन मैच में अट्ठाईस रन बनाए, चार ओवर की गेंदबाजी करवाते हुए दो विकेट लिए। डेथ ओवर्स में गेंदबाजी, साथ ही नंबर चार पाँच पर आपको बैटिंग दे रहा है, ट्राई कर सकते हो। इसके बाद है सागर मंजूर, जिसने तीन मैच में ग्यारह रन बनाए। इस टीम में भी बैटिंग ऑर्डर में खूब फेरबदल हो रहा है, ठीक है। सागर मंजूर बहुत बेहतरीन प्लेयर है, लेकिन बैटिंग ऑर्डर आप देख सकते हो लगभग छः नंबर पर इसकी बैटिंग आई है लास्ट मैच में। और इस टूर्नामेंट के तीन मैच में एक सौ ग्यारह रन बनाए। ओवरऑल रिकॉर्ड तैंतीस मैच में चार सौ बारह रन है, तेरह की एवरेज से। उसके बाद है सुरेश सानमुर्गा, जिसने इस टूर्नामेंट के तीन मैच में सात रन बनाए, तीन ओवर की गेंदबाजी करवाते हुए एक विकेट लिया। मिडल ओवर्स में आपको गेंदबाजी दे रहा है। ओवरऑल रिकॉर्ड इकतीस मैच में बारह रन, तैंतीस ओवर की गेंदबाजी, तेरह विकेट। इसके बाद है मोहित कुमार, दो मैच में एक रन। इसके बाद है वासु पुल्लीभाती, तीन मैच खेला, नौ रन बनाए, एक ओवर की गेंदबाजी करवाते हुए दो विकेट लिए। ओवरऑल रिकॉर्ड नौ मैच में बीस रन, चौदह ओवर की गेंदबाजी, पांच विकेट। इसके बाद है अभिलाष पाराकलम, जिसने तीन मैच में दस रन बनाए, छह ओवर की गेंदबाजी करवाते हुए तीन विकेट लिए। या आपको स्टार्टिंग ओवर्स में कंफर्म गेंदबाजी दे रहा है, ठीक है। ओवरऑल रिकॉर्ड सात मैच में दस ओवर छह विकेट। इसके बाद श्याम अहमद, तीन मैच में एक over zero wicket, middle overs में गेंदबाजी दे रहा है। और इधर से जो इंपॉर्टेंट है वो है अभिलाष प्रभा कलम। इसके अलावा आप ट्राई कर सकते हो ऊपर से सागर मंजूर को, साकिब हसन को, अमन महेश्वरी को, अमन चावबे को, हैदर उस्मा उसामा को और रसीद हासिमी से मैं आपको प्लेयर लेने हैं, ठीक है।
इन सभी के अलावा बेंच पर से कोई सा भी प्लेयर खेलता है तो उसके स्टेट्स आप वीडियो को पोस्ट करके देख सकते हो। अब दोनों ही टीमों के स्टेट्स के मुताबिक मैंने एक डेमो टीम बना रखी है, ठीक है, जो आप पूरा देख देखोगे तो सभी सब समझ में आ गया होगा किस वजह किस प्लेयर को किस वजह से लिया है। सेम हॉक्टन लिया और सिराज दिलबर को लिया है, ठीक है। रशीद हाशिमी को मैंने ड्रॉप कर रखा है। बैटिंग सेक्शन से यू एदर और सागर मंजोर और एन बैरिक्स को लिया है। ऑलराउंडर सेक्शन से मैंने अमन माहेश्वरी, कासिर श्याम, मानव नायक और सागोर एस हुसैन को लिया है। बॉलिंग सेक्शन से एम बुर्रन और साइक संधू को लिया है, ठीक है। कैप्टन मैंने बनाया मानव नायक को, वाइस कैप्टन कासिर सियाम को, क्योंकि दोनों ही बॉलिंग कंफर्म करा रहे हैं, ठीक है, इस वजह से मैंने इन दोनों को कैप्टन बनाया है। तो यार डेमो टीम आप सेव कर लो, डेमो टीम है, फाइनल टीम आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिलेगी, जिसका लिंक हमने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। तो वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करना, कमेंट करना, शेयर करना, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना ताकि आपको इस टूर्नामेंट से रिलेटेड सारे वीडियो मिल जाएंगे। दिन के पाँच मैच होते हैं तो हम पांचों के वीडियो बनाते हैं ताकि किसी भी मैच में आपको टीम बनाने में दिक्कत ना आए। धन्यवाद।